साथियों, ऐसे सभी लोग जो कर्जा चुकाने के लिए कर्जा ले रहे हैं या लेने की सोच रहे हैं, वो सबसे पहले ये बात समझ लें कि आप कर्जे की दलदल में फंसते चले जाएँगे और फिर इतना ज़्यादा फंस जाएँगे कि खुद को निकालना भी चाहेंगे तो निकाल नहीं पाएँगे। समस्या क्या है? कोई ये बताकर राज़ी नहीं है, कोई किसी को सिखाना नहीं चाहता कर्जे की दलदल होती क्या है। ऐसे समझिए आप एक गड्ढे में गिर गए और आप उस गड्ढे की मिट्टी निकाल करके बाहर फेंक रहे हैं इस उम्मीद से कि मैं गड्ढे से बाहर निकल जाऊँगा। आप कभी नहीं निकलेंगे, बल्कि आप कर क्या रहे हैं, आप अपनी सारी मेहनत कर रहे हैं, उस गड्ढे को और गहरा बना रहे हैं। एक दिन ऐसा हो जाएगा कि आप बिल्कुल तलहटी तक चले जाएँगे और फिर निकलना भी चाहेंगे तो इस गड्ढे से निकल नहीं पाएँगे। इसे इसे ही कर्जे की दलदल कहा जाता है, इसे ही कर्जे का गड्ढा कहा जाता है। अपने हाथों से अपने कर्जे के गड्ढे को और बड़ा मत करिए, आपको उसमें मिट्टी डालनी चाहिए ताकि आप ऊपर आ पाए। समस्या क्या आ रही है, लोग कर्जे के गड्ढे में से मिट्टी निकाले जा रहे हैं और फिर सोच रहे हैं कि मैं मेहनत तो पूरी कर रहा हूं, प्रयास तो पूरा कर रहा हूं, मैं कर्जे की दलदल से बाहर निकल क्यों नहीं रहा। कर्जा चुकाने के लिए कभी कर्जा नहीं लेना। अगर ले लिया है तो अब अब तय कर लो, कर्जा लेकर के कर्जा नहीं चुकाएँगे, कर्जा चुकाने के लिए कमाई करेंगे। कमा करके ही कर्जा चुकाया जाएगा, यानी मिट्टी कहीं से ला करके इस गड्ढे में भरी जाएगी ताकि आहिस्ता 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 आप ऊपर उठ पाए। तो सबसे पहली बात यह समझनी है, अगर आपको कर्जे की दलदल में फंसने में दो साल, तीन साल, चार साल का समय लगा तो ऐसा नहीं होगा कि दो मिनट में, दो दिन में, चार दिन में आप कर्जे की दलदल से बाहर निकल जाएँगे। अगर समय लगा है तो थोड़ा समय भी लगेगा बाहर आने में। हाँ, आप देखिए आपके पास कोई कोलेट्रल है, कोई ऐसी चीज है जिसको लिक्विफाई किया जा सकता है, कोई ऐसी एसेट है जिसका अभी यूज नहीं हो रहा है, उसका इस्तेमाल करके आप इससे एक झटके में अगर बाहर निकल सकते हैं तो निकल जाइए, वरना आहिस्ता आहिस्ता अपनी कमाई के साधन बढ़ा करके, अपनी इनकम के सोर्स बढ़ा करके कर्जे की दलदल से बाहर निकलने का प्रयास करना है। कर्जा लेकर कर्जा नहीं चुकाना। और अगर कर्जा हो गया और कर्जा नहीं चुका पा रहे, कमाई का साधन नहीं है, तो आप क्या करिए, सबसे पहले तो कर्जे से बाहर निकलने के बीस तरीके की ट्रेनिंग अटेंड करिए। आप गूगल पर जाइए, टाइप करिए कर्जे से बाहर निकलने के 20 तरीके की ट्रेनिंग बाय Shahnawaz Chaudhary Bhartiya है, आपको ट्रेनिंग के लिंक मिल जाएँगे। दो पार्ट में ट्रेनिंग है, पार्ट वन और पार्ट टू, लगभग डेढ़ घंटे का ट्रेनिंग प्रोग्राम है। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूँगा, जिसने भी जिसी तरह का भी किसी तरह भी कर्जा लिया है, गाड़ी का लोन है, एजुकेशन लोन है, हाउसिंग लोन है, पर्सनल लोन है, किसान क्रेडिट कार्ड का लोन है, एजुकेशन के लोन लिया, गोल्ड लोन है, प्रॉपर्टी लोन है, बिजनेस का लोन लिया है, आप सभी लोग अगर किस्त दे भी पा रहे हैं तो भी कर्जे से बाहर निकलने के 20 तरीके की ट्रेनिंग जरूर अटेंड करिए। अभी 18 लाख से ज्यादा लोग इस ट्रेनिंग को अटेंड कर चुके हैं। यूट्यूब पर ट्रेनिंग डाल दी गई है, पहला चैनल बंद कर दिया गया तो दूसरे पर डाल दी गई है और कई चैनल पर पड़ी हुई है। आप गूगल पे सर्च करिए कर्जे से बाहर निकलने के 20 तरीके, वो ट्रेनिंग को अटेंड करिए। और कैसे अटेंड करना है, जैसे आप क्लासरूम में ट्रेनिंग अटेंड करते थे, अपने स्कूल कॉलेज के बारे में सोचिए, बिल्कुल एक एक पॉइंट नोट करना है। पेन और पेपर लेकर के बैठिए, क्योंकि एक सीरियस बात है।
आपको कोई भी कर्जे से बाहर निकलना नहीं सिखा रहा है, मैंने तय किया सिखा रहा हूं, तो आप उस पैटर्न पे चलिए तो सही। उसमें 20 से ज्यादा तरीके बताए गए हैं, सारे तरीके सबसे पहले लिख लो, इंप्लीमेंट मत करना, पहले लिख लो, एक एक पॉइंट नोट कर लो कौन कौन सा तरीका बताया गया और फिर उसको टिक मार्क करो आपके पास कौन कौन सी ऑप्शन अवेलेबल है, कौन कौन सा तरीका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जो सबसे बेस्ट लगे पहले उस तरीके का इस्तेमाल करो। अगर वो काम ना आए तो फिर दूसरे तरीके पर जाओ, फिर तीसरे पर जाओ, और बिना अटेंड किए, बिना नोट्स बनाए ये मत कहना कि कोई ऐसा तरीका नहीं है, मैं कर्जे से बाहर नहीं निकल सकता। आप अपने दिमाग से जितना कर पा रहे थे कर लिया। अब कोई व्यक्ति अगर अपना दिमाग दे रहा है, अपनी गाइडेंस दे रहा है, तो कम से कम इस्तेमाल तो कर लो। निःशुल्क है, यूट्यूब पर डाल दीजिए, फ्री है, आप उसको अटेंड कर लो। पॉइंट्स बनाओ, नोट्स बनाओ और जो इंप्लीमेंट कर सकते हो इंप्लीमेंट करो, और कोई source of income parallelly generate करो। कम से कम कर्जे वाला कोई सोर्स ऑफ इनकम हो जहां से केवल इनकम जितनी भी आएगी वो सब कर्जा चुकाने के लिए यूज करेंगे। अगर आप कोई भी पैरेलली, आपके पास कोई एसेट है जिसको लिक्विफाई करके ऐसा किया जा सकता है, कोई चीज एक्स्ट्रा है, हो सकता है आपका समय एक्स्ट्रा हो, सकता है आपका रिसोर्सेज एक्स्ट्रा हो, कोई प्रॉपर्टी एक्स्ट्रा हो, कोई परिवार का सदस्य ऐसा हो जिसको थोड़ा बहुत भी कमाई में लगाया जा सकता है, कुछ भी करके थोड़ी बहुत भी इनकम आ सकती है जिससे कि आप इंटरेस्ट पे करने की स्थिति में आ जाएं, लोन पे करने की स्थिति में आ जाएं, उसको काम को करना शुरू करें और ये तय कर लें कर्जा चुकाने के लिए कर्जा नहीं लेंगे, वरना आप दलदल में फंसते चले जाएंगे। दुनिया की कोई ताकत आपको कर्जे की दलदल से बाहर नहीं निकाल पाएगी। लोग ऐसे ही कर रहे हैं और ऐसे ही फंसाया जा रहा है। बैंक वाले क्या करते हैं, आपने एक लोन लिया, अरे नहीं चुका पा रहे, आप एक काम करो टॉप अप ले लो, एक काम करो आप पर्सनल लोन ले लो, एक काम करो आप क्रेडिट कार्ड ले लो, क्रेडिट कार्ड को यूज कर लो, आप एक क्रेडिट कार्ड नहीं है तो दूसरा ले लो, इस बैंक का भी ले लो, इसका भी ले लो, यहां से भी ले लो, वहां से भी ले लो। लोग मेरे पास आ रहे हैं, दस दस क्रेडिट कार्ड यूज कर लिए, चार चार पांच पांच बैंकों से पर्सनल लोन ले लिया, प्रॉपर्टी का लोन अलग चल रहा है, गाड़ी का लोन अलग चल रहा है, बिजनेस का लोन अलग चल रहा है, और अब किस्तें इतनी हो गई कि दो लाख तीन लाख रुपए महीना देना है और कमाई पचास हजार की भी नहीं है। अब व्यक्ति घर चलाएगा कि किस्तें देगा? और ये ये कर्जे की दलदल में एक दिन में नहीं फंसे, आहिस्ता आहिस्ता फंसे, समझदार बन गए कि मैं यहां से कर्जा ले लूंगा, यहां चुका दूंगा, यहां से ले लूंगा, वहां चुका दूंगा। कर्जा लेकर के कभी कर्जा उतरता नहीं। आपको लग रहा होता है कि आप कर्जा उतार रहे हैं, आप किश्त पे कर पा रहे हैं, लेकिन समस्या क्या आती है, आप और ज्यादा बर्डन अपने ऊपर डाल रहे हैं। एक व्यक्ति के ऊपर कितना वजन डालेंगे भाई? दस किलो उठा सकता है, आपने बीस किलो डाल दिया, पचास किलो डाल दिया, सौ किलो, दो सौ, पांच सौ, हजार किलो, कभी तो गिर ही जाएगा, कभी तो टूट ही जाएगा। और यही हो रहा है लोगों के साथ। ऐसा बर्डन नहीं लेना और इतना ज्यादा इमोशनल अटैचमेंट चीजों से नहीं करना। अगर व्यक्ति सही रहेगा, जिंदगी सही रहेगी तो दोबारा चीजें आ जाएंगी, लेकिन चीजों का इतना मोह नहीं करना कि सब कुछ बर्बाद हो गया लेकिन चीजों को पकड़ के रखा और बाद में वो चीज भी चली गई। अगर कोई चीज ऐसी है जिसको लिक्विफाई किया जा सकता है, जिसको दिया जा सकता है और इस बर्डन से बाहर निकला जा सकता है और अपनी काबिलियत पर भरोसा है, अपने ऊपर भरोसा है, अपनी मेहनत पर भरोसा है, तो चीजें दोबारा कमा लेंगे यार। व्यक्ति ठीक रहेगा तो सब चीजें हो जाएंगी। अपने आप को ठीक रखो, अगली लड़ाई के लिए तैयारी करो।
और जो चीज खो गई है, चली गई है, उसे भी पाया जा सकता है। बस क्या चीज नहीं खोनी है, ये उम्मीद नहीं खोनी है कि मैं दोबारा उस चीज को पा सकता हूं। जब ये उम्मीद जिंदा रहेगी, आप इस उम्मीद से काम करेंगे, कर्जा चुकाने के लिए कर्जा नहीं लेंगे और तौबा करो, तय कर लो कि मैं आज मैं प्रण ले रहा हूं, कर्जा चुकाने के लिए कर्जा नहीं लूंगा। आप भी तय करें, हर व्यक्ति को बताएं, ताकि जो व्यक्ति कर्जे की दलदल में फंस रहे हैं, कम से कम दलदल में फंसने से बच जाएं। कर्जा एक बर्डन होगा, लेकिन इतनी बड़ी दलदल नहीं होगा कि उसमें से व्यक्ति चाह कर भी निकल नहीं पाएगा। अभी समस्या क्या आ रही है, वो इतनी बड़ी दलदल में, इतने गहरे गड्ढे में फंस गया कि वो चाह कर भी निकल नहीं पा रहा, तड़प तड़प वहीं पर जिंदगी गुजार रहा है और कई लोगों ने अपना जीवन भी समाप्त कर दिया है। हम लोगों के जीवन को बचा सकते हैं। आप भी अपने आप को मजबूत करिए, लोगों को जानकारी दीजिए। देश में कर्जमुक्तभारत अभियान चल रहा है, अभियान पूरी तरह से निःशुल्क है। कोई दिक्कत आ रही है, रहने की दिक्कत है, खाने की दिक्कत है, कोई बैंक वाला, कोई रिकवरी वाला, कोई साहूकार, कोई रिश्तेदार, कोई भी परेशान कर रहा है, आप डायरेक्ट मुझसे संपर्क करिए। मैंने अपना पर्सनल व्हाट्सएप नंबर दिया था, मैं नंबर फिर दे रहा हूं। नंबर है nine seven double one two three zero eight zero eight, nine seven double one two three zero eight zero eight. इस पर व्हाट्सएप करिए, ऑटो रिप्लाई में आपको फॉर्म का लिंक भी मिल जाएगा, मेरा यूट्यूब का लिंक भी मिल जाएगा, ट्रेनिंग का लिंक भी मिल जाएगा, टीम के नंबर मिल जाएंगे, आप उनसे भी संपर्क कर सकते हैं। जरूरत पड़ी तो मुझसे भी टीम बात करा देगी, मुझसे भी बात कर सकते हैं।